हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को आपके अपने YouTube channel Pooja technical classes पर। फ्रेंड्स, यहाँ पे डेली करंट अफेयर डिस्कस कराया जाएगा पूजा टेक्निकल क्लासेस पर। आज है twenty four November two thousand twenty, तो आज का पूरा करंट अफेयर हम इस वीडियो में देखेंगे, है ना। ये वीडियो सभी गवर्नमेंट जॉब के प्रिपरेशन जो कर रहे हैं स्टूडेंट, उन सभी के लिए हेल्पफुल रहने वाली है। जैसे बात करें SSC, railway, banking, SSC JE, RRB JE, ISRO, NTPC, group D, UPSC, PCS, Bihar का all government job, Bihar police हो गया, बिहार कांस्टेबल और यहाँ पे फॉरेस्ट गार्ड का हो गया। तो सभी के लिए ये करंट अफेयर यहाँ पे हेल्पफुल रहने वाली है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और पढ़िए। यहाँ पे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए बिना देरी किए करते हैं वीडियो को शुरू। पिछले वीडियो करंट अफेयर के मैं डाली थी तो उसमें दो क्वेश्चन लास्ट में पूछी थी मैं, उसका आंसर अभी मैं बताती हूँ कि क्या उसके आंसर होंगे। किसी ने उसका जवाब नहीं दिया था क्योंकि अभी बहुत ही कम स्टूडेंट जो हैं कि वीडियो को वॉच कर रहे हैं डेली करंट अफेयर का। तो धीरे धीरे यहाँ पे देखते हैं कि कितने स्टूडेंट यहाँ पे पढ़ते हैं और किस तरह से इसका वेटेज आता है। उसके बाद मैं और अच्छे से यहाँ पे जीके और करंट अफेयर का क्वेश्चन करवाऊंगी, है ना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो कल का क्वेश्चन था, आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? चार ऑप्शन है, फिरोज तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, है ना, सिकंदर लोदी। तो आगरा नगर की स्थापना किनके द्वारा की गई थी? तो वो है सिकंदर लोदी के द्वारा। करेक्ट आंसर हो जाएगा सिकंदर लोदी, है ना। और नेक्स्ट क्वेश्चन था, किस मुस्लिम शासक ने सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनाई थी? चार ऑप्शन गिवन है, मोहम्मद गौरी, अलाउद्दीन खिलजी, अकबर और इनमें से कोई नहीं, है ना। तो आ, किस मुस्लिम शासक ने? तो वो है Mohammad Ghori is the correct answer. चलते हैं अब करंट अफेयर को, पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, आइए। फर्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी के आईसीसी ने विश्व टेस्ट चैंपियनशिप अंक तालिका में किस राष्ट्र को शीर्ष स्थान पर रखा है ना। तो ऑस्ट्रेलिया को यहाँ पे फर्स्ट पर रखा है, शीर्ष पर रखा है, है ना। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट यहाँ पे इंग्लिश में क्वेश्चन को देख सकते हैं। Next question, question number two. Question number two है, भारतीय थाईलैंड और किस देश के बीच त्रिपक्षीय नौसैनिक अभ्यास सिस्टमेक्स ट्वेंटी आयोजित किया जा रहा है? तो भारत भारत थाईलैंड और सिंगापुर के देश के साथ जो है त्रिपक्षीय नौसैनिक अभ्यास सिस्टमेक्स ट्वेंटी आयोजित किया जा रहा है। करेक्ट आंसर हो जाएगा सिंगापुर। इंग्लिश में क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं। Next question, question number three. Question number three है, उत्तराखंड राज्य के नए डीपीजी पद पर किसे नियुक्त किया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी भी एग्जाम में ये पूछा जा सकता है, है ना। उत्तराखंड राज्य के नए डीजी डीजीपी पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो नियुक्त किया गया अशोक कुमार को। करेक्ट आंसर हो जाएगा अशोक कुमार। इंग्लिश में यहाँ पे क्वेश्चन देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? संयुक्त अरब अमीरात की डॉक्टर खावला अलरोमेथी ने कितने दिनों में सात महाद्वीपों की यात्रा करने वाली विश्व की पहली महिला का खिताब जीत, जीता है है ना? तो कितने दिनों की? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री दिनों की, है ना? यहाँ पे इंग्लिश में क्वेश्चन देख सकते हैं। हम नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number five. Question number five है, मछली पालन के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य पुरस्कार से किससे सम्मानित किया गया है? यानी कि मछली पालन के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य कौन सा राज्य है जिससे यहाँ पे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? वो है यूपी, है ना? करेक्ट आंसर हो जाएगा यूपी। इंग्लिश में क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? आयुर्वेद बैलेंस ब्रांड हिल हाहिल ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया? संजू सैमसन को। करेक्ट आंसर हो जाएगा संजू सैमसन को। इंग्लिश में क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर सेवन चलते हैं। क्वेश्चन किस कंपनी को इंडियाज ग्रेटेस्ट वर्क प्लेस 2020 सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो है एम्बे, एम्बे, है ना? करेक्ट आंसर। इंग्लिश में क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं। Next question, question number eight. Question number eight है, बस 2020 का गोल्डन बॉय अवार्ड किसे जीता, किसने जीता है? तो 2020 का गोल्डन बॉय अवार्ड जो है कि एर्लिंग हालैंड ने जीत चुका है, है ना? करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंग्लिश में क्वेश्चन देख सकते हैं। एर्लिंग हालैंड ने है जो कि 2020 का गोल्डन बॉय अवार्ड जीत चुका है। Next question, question number nine. Question number nine है, नासा ने किस स्पेस एजेंसी के साथ मिलकर सेंटिनल छः माइकल फ्रीलिच उपग्रह सफलतापूर्वक लॉन्च किया? तो किसके साथ मिलकर? नासा ने किस स्पेस एजेंसी के साथ मिलकर? यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ई एस ए, है ना? यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के साथ मिलकर सेंटिनल छः माइकल फ्रीलिच उपग्रह सफलतापूर्वक जो है से कि लॉन्च किया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंग्लिश में क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten. Question number ten है, किस भारतीय अभिनेता को आदित्य विक्रम बिड़ला कला शिखर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो वह है नसीरुद्दीन शाह को। करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंग्लिश में क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर इलेवन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, इलेवन है, लॉन्च पुस्तक reporting India my seventy year journey as a journalist के लेखक कौन है? तो लेखक है प्रेम प्रकाश। करेक्ट आंसर प्रेम प्रकाश, है ना? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। इंग्लिश में क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं। ट्वेल्व क्वेश्चन है, किस देश की महामहिम ग्यालियम संगे चौडेन वांगचुक को यूएनए पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो वो है करेक्ट आंसर भूटान को, है ना। भूटान को जो है कि महामहिम ग्यालियम संगे चौडन वांगचुक को यूएनए पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इंग्लिश में क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं। Next question, question number thirteen, India bull housing finance board के स्वतंत्र निर्देशक कौन बने? तो वो बने हैं दीनबंधु महापात्रा। करेक्ट आंसर हो जाएगा दीनबंधु महापात्रा जो है कि India bull housing finance board के स्वतंत्र निदेशक बन चुके हैं, है ना। इंग्लिश में यहाँ पे क्वेश्चन देख सकते हैं। Next question, question number fourteen है, चौदह वर्ष की उम्र में स्नातक पूरा करने वाली पहले भारतीय कौन बने? तो चौदह वर्ष की उम्र में स्नातक पूरा करने वाले पहले भारतीय बन चुके हैं अग-, अगस्त्य जसवाल, है ना। करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंग्लिश में क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं। Next question, question number fourteen हो गया। Question number fifteen, question number fifteen है, फोर्टीन एक और है, यहाँ पे मिस्टेक हुआ है। नेविगेशन उपग्रह प्रणाली के लिए आईएमओ मान्यता पाने वाला भारत कौन सा देश बना? तो भारत बना है आईएमओ, आईएमओ का मान्यता पाने वाले भारत जो बना है वो चौथे स्थान पे है, चौथा पोजीशन इनका है। इंग्लिश में क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, लॉन्च पुस्तक the Commonwealth of cricket के लेखक कौन है? तो the Commonwealth of cricket के लेखक हैं रामचंद्र गुहा। करेक्ट आंसर हो जाएगा रामचंद्र गुहा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। यहाँ पे इंग्लिश में क्वेश्चन देख सकते हैं। तो आज का इतना ही क्वेश्चन। यहाँ पे होमवर्क के रूप में दे देते हैं दो क्वेश्चन, आप यहाँ पे आंसर बताइएगा। ऑप्शन भी इस बार होगा, ऑप्शन भी दिए जाएंगे और आप ऑप्शन यहाँ पे कमेंट में बताइए कि कौन सा करेक्ट होगा। उसका करेक्ट हम पिछले सॉरी उसके करेक्ट हम अगले वीडियो जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें आपको बता देंगे। तो इतना ही आज का करंट अफेयर। कल का होमवर्क के लिए क्वेश्चन है, न्यायसूत्र किसने लिखी है, है ना। न्यायसूत्र किसने लिखी है? यहाँ पे चार ऑप्शन गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है व्यास, सेकेंड ऑप्शन है गौतम, एंड सी ऑप्शन है कपिल, एंड डी ऑप्शन है चरक, है ना। तो आप इसमें से कोई एक ऑप्शन चूज करके बताइए, है ना। जिनका भी यहाँ पे जी के जी एस अच्छा है तो वो यहाँ पे आंसर दे सकते हैं, है ना। Next question, question number two देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, दुनिया के निम्नलिखित में से किस देश के किस देश से भारतीय संविधान में राजनीति के निर्देशक सिद्धांत को संकल्पन संकल्पना को अंगीकृत किया गया? बहुत ही इजी सवाल है ये, है ना। ऑप्शन फर्स्ट है आयरलैंड, ऑप्शन सेकंड है यूएसए, एंड ऑप्शन सी है कनाडा, एंड ऑप्शन डी है ऑस्ट्रेलिया। इसमें से कोई एक आंसर बताइए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सभी को पता होगा। तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए वीडियो कैसा लगा, और कमेंट में भी बताइए, और लाइक ज़रूर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना तो मत ही भूलिए, है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much watching this video.